नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show Good Morning India. Good Morning India में खबरें क्या-क्या हैं बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। गलत तरीके अपनाकर सफल होने से सही यही बेहतर है कि सही तरीके के साथ काम कर कर असफल होना, यानी कि हमें हमेशा तरीका सही अपनाना चाहिए, फिर चाहे हमें सफलता मिले या ना मिले, लेकिन अगर तरीका सही होगा तो एक ना एक दिन सफलता जरूर मिलेगी। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ अब खबरों का भी रुख कर लेते हैं। उत्तराखंड को चार महीने के अंदर ही फिर से नया मुख्यमंत्री मिलने जा रहा है। सियासी हलचल के बीच मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने शुक्रवार देर रात को अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने राज्यपाल बेबी रानी मौर्य को इस्तीफा सौंपा। इससे पहले रावत ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद इस्तीफे की पेशकश की थी। राज्यपाल को इस्तीफा सौंपने के बाद मौका देने के लिए तीरथ सिंह रावत ने प्रधानमंत्री narendra modi का आभार भी जताया। उन्होंने कहा कि संवैधानिक संकट खड़ा होने की वजह से पद से इस्तीफा दिया है, उपचुनाव नहीं हो सकते हैं। तीरथ सिंह रावत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और हालांकि इसमें उन्होंने इस्तीफे से जुड़ी एक भी बात नहीं कही थी, बल्कि अपनी सरकार द्वारा किए गए कामों के बारे में बताया था। उन्होंने ऐलान किया था कि बीस हजार नई नियुक्तियां की जाएंगी। रावत ने कहा था कि कोरोना महामारी से अर्थव्यवस्था बुरी तरह से प्रभावित हुई है। राज्य सरकार ने पर्यटन आदि क्षेत्रों को बड़ी राहत दी है। पंजाब में बिजली की मांग बढ़ने को लेकर हो रही पावर कटौती को लेकर शिरोमणि अकाली दल और नवजोत सिंह सिद्धू सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह पर निशाना साध रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ आगामी पंजाब विधानसभा चुनाव में तीन सौ यूनिट मुफ्त बिजली देने का वादा कर चुके दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल राष्ट्रीय राजधानी में बिजली की रिकॉर्ड मांग के बावजूद पावर कट नहीं होने से अपनी ही पीठ थपथपा रहे हैं। दरअसल राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भीषण गर्मी के बीच इस साल शुक्रवार को बिजली की रिकॉर्ड मांग दर्ज की गई है। साल दो हज़ार उन्नीस के बाद अब इस सबसे ज्यादा सात हज़ार तीन सौ तेईस मेगावाट बिजली की मांग देखी गई। बिजली की इस रिकॉर्ड मांग के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि बिजली की मांग में तीव्र बढ़ोतरी की बावजूद भी दिल्ली ने इसे सही तरीके से मैनेज किया है, कोई बिजली कटौती नहीं की, बिना रुकावट के बिजली की आपूर्ति की गई है। वहीं मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के पहले मंत्रिमंडल विस्तार की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। असम के पूर्व मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल को आज दिल्ली तलब कर लिया गया है, जबकि ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी राजधानी में ही रहने के लिए कहा गया है। सूत्रों का कहना है कि मंत्रिमंडल विस्तार में व्यापक फेरबदल होगा। वर्तमान में केंद्रीय मंत्रिमंडल में तिरपन मंत्री हैं। संविधान के मुताबिक अधिकतम इक्यासी मंत्री बनाए जा सकते हैं। इस हिसाब से मंत्रिमंडल में अट्ठाईस और लोगों को समायोजित किया जा सकता है। विस्तार में एनडीए के सहयोगी दलों में से अपना दल और अन्ना द्रमुक को भी जगह मिलेगी, लेकिन जेडीयू को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं है। सूत्रों के मुताबिक मंत्रिमंडल विस्तार में एक दर्जन मंत्रियों की छुट्टी होगी और करीब इतनी ही संख्या में मंत्रियों के विभागों में फेरबदल किया जाएगा, क्योंकि वर्तमान में 28 मंत्रियों की नई टीम में शामिल करने का विकल्प बचा है। ऐसे में दो दर्जन नए चेहरों को भी विस्तार में टीम मोदी में जगह मिलेगी। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में पूरी ताकत झोंकने का फैसला किया है। इसीलिए इस चुनाव की तैयारी दत्तात्रेय होसबाले की देखरेख में ही कराई जाएगी। इसी तरह राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के लिए भूमि खरीद पर छिड़े विवाद के मद्देनजर अब इसकी जिम्मेदारी पूर्व सरकार्यवाहक सुरेश भैयाजी जोशी को दिए जाने की संभावना है। इस तरह के कई महत्वपूर्ण निर्णय 9 जुलाई को चित्रकूट में होने वाली संघ के क्षेत्र और प्रांत प्रचारकों की चार दिवसीय बैठक में लिए जाने की संभावना है। महामारी की वजह से इस बैठक में सिर्फ क्षेत्र प्रचारक ही मौजूद होंगे और प्रांत प्रचारक डिजिटल माध्यम से बैठक में शामिल होंगे। दुनिया के लिए खतरनाक माने जा रहे कोरोना के डेल्टा वेरिएंट ने नई मुश्किलें बढ़ा दी हैं। कोरोना का ये रूप एशिया में तेजी से फैल रहा है। ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया में संक्रमण के मामले में अचानक इजाफा होने से सख्ती बढ़ गई है। टीका ही जान बचाने का आसान तरीका है। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार डेल्टा वेरिएंट दुनिया के करीब 100 देशों में दस्तक दे चुका है, जो आने वाले समय में संक्रमण का प्रमुख कारक होगा। कोरोना वायरस का ये रूप जापान में भी बढ़ रहा है और यहाँ ओलंपिक खेलों का आयोजन भी होना है। ऑस्ट्रेलिया के साउथ वेल्स में इस साल नए मामलों में पहली बार सबसे ज्यादा बढ़ोतरी देखी गई है। यहाँ 200 मरीज मिले हैं, जिनमें अधिकतर डेल्टा वेरिएंट के से संक्रमित हैं। ढाई करोड़ की आबादी वाला सिडनी वायरस के प्रकोप से बचने के लिए दो सप्ताह के लॉकडाउन में भी चल रहा है। उत्तर प्रदेश समेत दिल्ली और अन्य शहरों में एक हजार से ज्यादा लोगों का धर्मांतरण कराने के मामले में तार अब रामपुर से भी जुड़ते हुए दिख रहे हैं। मामले में यूपी एटीएस ने टांडा नगर के कई स्थानों पर छापा मारते हुए तीन युवकों को उठा लिया है। पूछताछ के बाद दो युवकों को छोड़कर एटीएस टीम एक युवक को अपने साथ ले गई। बताया जा रहा है कि जिस युवक को एटीएस अपने साथ लेकर गई है वो दिल्ली में उम्र गौतम के फ्लैट में रहता है और बुरखे बेचने का काम करता है। बीते सप्ताह धर्म परिवर्तन के आरोप में यूपी एटीएस ने उमर गौतम और उसके सहयोगी मुफ्ती जहांगीर आलम को गिरफ्तार किया था। दोनों पर आरोप है कि उन्होंने अब तक गरीब महिलाओं के साथ मूक बधिर गरीब बच्चों और अपाहिजों को मिलाकर करीब एक हजार से ज्यादा लोगों का धर्मांतरण कराया है।
वहीं दिल्ली एनसीआर के कुछ हिस्सों में शुक्रवार को हुई बारिश से पिछले तीन दिनों से लू से जूझ रहे दिल्ली वासियों को कुछ राहत मिली है। मौसम विभाग ने शाम को आंधी चलने और बारिश होने का अनुमान जताया था। शहर में शुक्रवार को न्यूनतम तापमान सामान्य से एक डिग्री कम यानी कि सत्ताईस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग का कहना है कि शहर में सात जुलाई तक मानसून आने की कोई संभावना नहीं है। दिल्ली में शुक्रवार शाम को मौसम में अचानक बदलाव हुआ, तेज गति से हवाएं चलने लगी और कुछ क्षेत्रों में बारिश भी हुई। पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम के कुछ हिस्सों, मेघालय, बिहार, तेलंगाना के कुछ हिस्सों और तमिलनाडु, केरल, तटीय कर्नाटक और तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। उत्तर पूर्व भारत के बाकी हिस्सों, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश और विदर्भ के कुछ हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर कुछ देर के लिए तेज बारिश भी हो सकती है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में भारत की हार के बाद कप्तान विराट कोहली चर्चा में बने हुए हैं। विराट कोहली ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का विजेता तय करने के लिए एक की बजाय तीन मैच खेले जाने की वकालत की थी। इस बयान की वजह से विराट कोहली की आलोचना भी हुई, लेकिन आर अश्विन ने विराट कोहली का बचाव किया है। अश्विन का कहना है कि विराट ने सिर्फ तीन मैच खेलने की मांग नहीं की थी, बल्कि अपनी राय दी थी। अश्विन ने तीन मैच खेले जाने संबंधित कोई भी मांग करने से इनकार किया। स्टार स्पिनर ने कहा कि मैंने लोगों को ये कहते हुए सुना था कि कोहली ने डब्ल्यूटीसी फाइनल के लिए तीन तीन टेस्ट खेलने के लिए कहा है, लेकिन ये हास्यास्पद है। मैच के बाद इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर माइकल ने पूछा था कि डब्ल्यूटीसी फाइनल में आप क्या बदलाव देखना चाहेंगे। इस पर कोहली ने कहा था कि अगर तीन मैच रहेंगे तो टीम के लिए वापसी करना संभव होगा, लेकिन उन्होंने कभी इसकी मांग नहीं की। वहीं बॉलीवुड में शाहरुख खान को किंग खान कहा जाता है। ऐसे में शाहरुख कुछ भी करते हैं तो वो एक ट्रेंड बन जाता है। अब हाल ही में शाहरुख का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है, जिसमें अपने फेवरेट स्टार को देखकर उनके फैंस खुशी से झूम उठे हैं। बता दें कि ये वीडियो स्ट्रिकर्स नाम के एक हेयर ब्रांड का म्यूजिक वीडियो है, जिसमें शाहरुख संगीत की धुन के साथ गुनगुनाते हुए नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस वीडियो में शाहरुख सफेद रंग की शर्ट और ग्रे वेस्ट कोट पहने हुए काफी हैंडसम लग रहे हैं। वीडियो में उनके बाल भी काफी लंबे नजर आ रहे हैं। वीडियो में वो सभी को स्टिकर्स यूज करने की सलाह देते दिख रहे हैं। तो Good Morning India में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की बाकी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.